हलाल गोश्त बंद करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर। सुप्रीम कोर्ट में हलाल प्रमाणित उत्पादों पर राष्ट्रव्यापी प्रतिबंध लगाने और हलाल प्रमाण पत्र वापस लेने की मांग करते हुए जनहित याचिका दायर की गई है। याचिका में कहा कहा गया है कि केवल 15 फीसदी हिस्सा मुस्लिम अल्पसंख्यक हलाल भोजन का सेवन चाहता है, इसलिए बाकी पिचासी फीसदी लोगों को इसे खाने के लिए मजबूर किया जा रहा है। याचिकाकर्ता के अनुसार यह संविधान के अनुच्छेद 14 और 21 के तहत मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है। याचिकाकर्ता एडवोकेट विभोर आनंद ने सुप्रीम कोर्ट में यह जनहित याचिका दायर की है। इसमें कहा गया है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 14, 21 के तहत प्रदान किए गए मौलिक अधिकारों के लिए देश के पिचासी फीसदी नागरिकों की ओर से याचिका दायर की जा रही है क्योंकि उनके अधिकारों का उल्लंघन किया जा रहा है। देश की 15 फीसदी आबादी के लिए बाकी पिचासी फीसदी लोगों को उनकी इच्छा के लिए खिलाफ हलाल उत्पादों का उपभोग करने के लिए मजबूर किया जा रहा है। जनहित याचिका में बताया गया है कि हलाल प्रमाणन की प्रक्रिया भारत में 1974 में शुरू हुई थी। हालांकि यह शुरुआत में मांस उत्पादों तक ही सीमित थी। बाद में इसका विस्तार फार्मास्यूटिकल्स, सौंदर्य प्रसाधन, स्वास्थ्य उत्पाद, प्रसाधन और चिकित्सा उपकरणों सहित अन्य उत्पादों तक हो गया। याचिका में कहा गया है कि अब हलाल के अनुकूल पर्यटन, चिकित्सा पर्यटन, गोदाम सर्टिफिकेशन, रेस्तरां सर्टिफिकेशन और प्रशिक्षण सहित अन्य शामिल हैं। अधिवक्ता रवि कुमार तोमर के माध्यम से दायर रिट याचिका में Jamiat Ulama e Maharashtra, Halal certification services India private limited, Jamiat Ulama e Hind Halal trust द्वारा जारी किए गए सभी हलाल प्रमाणपत्रों को अमान्य घोषित करने के लिए भारत संघ को निर्देश देने की मांग की गई है। हलाल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ने 1974 से शुरू से ही उन सभी उत्पादों पर प्रतिबंध लगा दिया जो उनके द्वारा प्रमाणित किए गए हैं। याचिकाकर्ता के अनुसार एफएसएसएआई, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण जैसी सरकारी एजेंसियां के बावजूद देश में 100 करोड़ गैर मुसलमानों पर हलाल प्रमाण पत्र लगाया जा रहा है, जबकि यह पहले मांस तक ही सीमित था। अब इसे शाकाहारी उत्पादों तक बढ़ा दिया गया है। याचिकाकर्ता ने कहा कि एक धर्म की मान्यताओं को सभी पर थोपना शायद ही धर्मनिरपेक्ष कहा जा सकता है। आप सभी नागरिकों से यह कहा जाता है कि ऐसे आधार करने वाले लोग समाज में द्वेष फैलाने के लिए इस प्रकार का काम करते हैं और देश को इस प्रकार से फालतू बातों में बांटा जाए इसलिए यह कर रहे हैं, मगर भारत की जनता से निवेदन है कि ऐसे फालतू कामों से खुद को दूर रखें। महंगाई, बेरोजगारी और गरीबी से लड़ना हो तो गलत चीजों का विरोध करें। धन्यवाद। आप देख रहे थे Rangrez ki Awaznews, देश का सबसे चाहता न्यूज चैनल। शेयर करें, सच्चाई सबसे पहले मालूम करें, कमेंट करके बताएं आपका क्या कहना है।